हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तों में इस्वर सोलंकी और आप देख रहे हैं ग्यान विशेश दोस्तों आज हम आयरुवेद के बहु मल्य जड़ी भूटी जिवन्ते के बारे में बात करेंगे जिवन्ती जिहां दोस्तों जिवन्ती याने जिवन्तेने वाली जिवन बढ़ाने वाली और जिवन में आने वाली हर बिमारी को दूर करने वाली अवसदी इसके इसी गुण के कारण पुर्व आयरुवेदाचारियों ने इसे जिवन्ती नाम दिया है इस वनवसदी का संस्कृत नाम हेमश्री और जिवन्ती है मराठी में हरनवेल, अर्कपुस्पी और सिर्तोडी से जानते है गुजरती में रुडारोडी, डोटी, खरखोडी और सूडियानो वेलो भी कहते है इसे तम्मिल में पलाई केराई से जानते है और मलियालम में अट्टा कोधियान कहते है जिवन्ती का बटनिकल नाम लेपटा डेनियारेटे कुलता है अईर्वेद के अनुसार जिवन्ती, सित्यल प्रकृति की होती है और स्वाद में मधूर होती है यह स्नीग्द, रसायन, बल को बढ़ाने वाली, आखों के लिए हिटकारी, ग्राही, धातु को बढ़ाने वाली और कप को निकालने वाली होती है यह ज्वर, दाह, नेत्ररोग, रक्तपीत और रक्तदोसों का नास करती है यह पचने में भारी होती है और त्रिदोस का नास करती है दोस्तु, जिवन्ती की एक पेल होती है इस प्रकार के इसके पत्ते होते है इसके फल एक से तीन इंच लंबी होते है दोस्तू जीवन्ति की जार जाती पाई जाती है पहली लगू जीवन्ति यानि छोटी दोरी दूसरी बड़ी जीवन्ति इसकी फली 3-3.5 इंच लंबी होती है इसे तोड़ने पर पिली रंग का दूध निकलता है इसके कच्चे फल और फुलों का साग बनाया जाता है तीसरी जाती पिली जिवन्ती याने सुनहरी जिवन्ती जिसे बंगाल में स्वरनक्चिरी से जानते है इसके फलों में से पिले रंग का दूध निकलता है इसलिए संस्कृत में हेम जिवन्ती का कहा है जवन्ती की जो चोती जादी पाई जाती है इसका संस्कृत नाम विसमुष्टिका है और हिंदी में विस्टोडी कहते हैं ये बहुत कड़वी होती है और ज़्यादा तर जमिन पर ही फ्यलती है ये काली जमिन में ज़्यादा उत्पन होती है इसके फल दो-दो जोड़े में लगते है और इसका आकार आख के फलों के समान होता है इसके फल को तोड़नी पर सफेद रंग का दूद निकलता है इस जवन्ती का खाने में उप्योग नहीं किया जाता पहली जो तिन जाती बताई है इसका खाने में उपयोग किया जाता है। ये पेट के रोगों में बहुत लाबकारी है। दस क्राम की मातरा में इसके पावलर का पाने के साथ निरंतर लंबे समय तक सेवन करने से रदे से जुड़ी समस्या दूर होती है। अस्तुमा मिठता है और तवचा तथा मस्तिस के लिए बहुत ये लाबकारी होता है। यहीं यकरूत के लिए भी बहुत फायदेमंद है। आँखों की दस्टी बढ़ाने के लिए जिवनती बहुत ही कारगर अवसदी माने गई है। जिवनती की ताजी फलियों का सिवन करने से और इसके पत्तों का साग बना कर खाने से आँखों की जोती बढ़ती है। जिवन्ति के पंचाग का चुर्ण बना कर दूद के साथ सिवन करने से डायाबिटिस में फायदा होता है। जिवन्ति के पंचाग के रस के साथ अनार का रस मिला कर घी के साथ सिवन करने से डायरिया मिठता है। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी आपकी जिवन में लावकारी सिद्ध हो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सेर करें जिससे ये वीडियो उन लोगों तक पहुं